नमस्कार दोस्तों तो दो ब्रेकिंग निउस आई हैं, दो बड़ी खबर आई हैं डरने की कोई बात रही है, बैंक ओफ इंग्लेंड ने रेट हाई किया था जिसके वज़े से प्रोब्लम क्रियेट होई थी फैज की भी वही कमेंटरी है, तो इस वज़े से मार्केट ने थोड़ी करेक्शन दिखाई है, पर इस टोक ने इतनी करेक्शन नहीं दिखाई, क्योंकि निउस के आती देखिए परलियमेंट में एक बिल पास हुआ है, जिसने कहा गया है कि रिनुबल अनर्जी कमपल्सरी है, मेंडेट है, कुछ परसेंटेज ओफ रिनुबल अनर्जी, बड़े बिजनेस के लिए, जो कि बहुत ज़्यादा अनर्जी कंजम्शन करते हैं, तो इससे फायदा किसको होग देखिए, बड़े प्लेयर्स अकर रिनुबल की तरफ जाएंगे, तो वही प्लेयर्स होंगे जो रिनुबल डील कर रहे हैं, जिसमें अटानी करीन आता है, रिलाइंस आता है, टाटा पाउर आता है, तीम बड़ी कंपनी, और इसी में दूसरी खबर जो है, 2024 कमिशन हो जा जाल में अगले साल के एंड पर ही खतम कर देगा, दो जाते इस साल के एंड पर ही, तो यह PLI स्क्रीम के अंटर जो 4 गिगावोट की कपस्ती बोना रहा है, तो वह कोई छोटी मोटी कपस्ती नहीं होने वाले है, उसके वज़े से बहुत बड़े बड़े फैसले होने वाले तो यह ध्यान रखे का आने वाला टाइम बहुत बड़े होने वाला इन तीन कमपनीज के लिए, अडानी ग्रीन नेरची के साथ प्रोब्लम किया है, यह बहुत हायर प्राइस पे ट्रेड कर रहा है, अगर मैं कहूं तो 700 के PE रेशियो पे कर रहा है, 600 के PE रेशियो पे कर र नीचे और गौर्णमेंट के ऐसे अच्छे अगर और भी बड़े डिसीजन आते रहे जैसे कि आपको कमपल्सरी है, रिनीवल में इतना करना, तो यह इसके लिए और फायदे बन होगा, तो लोंग टर्म का सोचिए और सोच समझके इन्वेस कीचिए, धन्यवाद